Hello friends, welcome to travelling Tadka. Kerala, जिसे गॉड्स ओन कंट्री कहा जाता है, दक्षिण भारत का प्राकृतिक सौंदर्य का क्षेत्र है। इसे वेस्टर्न घाट का राजा कहा गया है। यहाँ आपको national park, waterfalls, culture, history, greenery, न जाने और कितने खूबसूरत नज़ारे आपको एक ही जगह देखने मिलेंगे। यूं ही नहीं इसे गॉड्स ओन कंट्री कहा गया है। यहाँ की हवा में आपको अलग ही ताजगी महसूस होगी और इन सब चीज़ों को एक्सपीरियंस करने के लिए आपको एक बार तो केरल ज़रूर विजिट करना चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी best season to visit, eateries और बहुत कुछ। तो चलिए इस शानदार सफ़र की शुरुआत करते हैं। इस जर्नी की शुरुआत हमने munnar से की। ऑन the way हमने क्ले ओवन रेस्टोरेंट में ब्रेकफास्ट किया। इस रेस्टोरेंट का एम्बियंस बहुत रिफ्रेशिंग एंड डिसेंट था। यहाँ आपको ब्रेकफास्ट में बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। हमने हमारे लिए मसाला डोसा, मेदू वड़ा और पूरी भाजी ऑर्डर किया था and taste was very good. फटाफट नाश्ता ख़त्म करके हम निकल पड़े चेयप्परा वाटरफॉल देखने, जो munnar के रास्ते पर ही है। ये है हमारे ड्राइवर जमाल अंकल, ये अर्चना, पीछे आशीष बैठा है, ये मैं हूँ सुजाता और ये मेरे हस्बैंड निखिल। सारे वीडियोस यही शूट करते हैं। हमने 4 लोगों के लिए इनोवा गाड़ी की थी। अभी हम munnar ब्रिज से गुजर रहे हैं। ये फोटो पॉइंट भी है। गाड़ी थोड़ी आगे पार्क करके यहाँ आप फोटो निकाल सकते हो। munnar में सबसे पहले हमने चेयप्परा वाटरफॉल विजिट किया। ये वाटरफॉल कोच्चि मदुराई हाईवे पर है। चेयप्परा वाटरफॉल 7 चरणों में नीचे गिरता है। कई टूरिस्ट इस वाटरफॉल को विजिट करने आते हैं और ये धीरे धीरे एक पर्यटन स्थल बन चुका है। चारों ओर ग्रीनरी और जानवरों की कई दुर्लभ प्रजातियों को आप यहाँ देख सकते हो और वास्तव में ये देखने लायक नज़ारा है। चेयप्परा वाटरफॉल से कुछ ही दूरी पर है वलारा वाटरफॉल, जिसे आप दूर से ही देख सकते हो और उसकी खूबसूरती महसूस कर सकते हो। वाटरफॉल देखने के बाद हम चले गए हमारी अगली डेस्टिनेशन की ओर, जो कि था स्पाइस गार्डन। केरल को भारत का मसाला उद्यान कहा जाता है क्योंकि यहाँ मसालों के अनेक किस्मों के उत्पादन किए जाते हैं और अब केरल राज्य स्पाइस ट्रेड हब भी बन चुका है। यहाँ जावित्री, इलायची, जायफल, शतावरी, आंवला, ब्राह्मी, रुद्राक्ष, ब्लैक पेपर, लौंग, जीरा, हल्दी और ऐसे ही हजारों तरीके के उत्पादन यहाँ किए जाते हैं। स्पाइस गार्डन में टूर गाइड भी आपको अलॉट किया जाता है, जो आपको इन सारी वनस्पतियों की जानकारी देते हैं। इनसे हमने हर एक पेड़ और उनकी हार्वेस्टिंग के बारे में इंफॉर्मेशन ले ली।
यहीं पर आप एलिफेंट राइड भी कर सकते हो, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि थेक्केडी में एलिफेंट राइड करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। यहीं पर इनका शॉप भी अवेलेबल है, जहां आप अपने लिए कुछ मसाले, hair oils, shampoo, soaps, Ayurvedic medicine purchase कर सकते हो। अगर आपको और रीजनेबल प्राइस में ये चीज़ें खरीदी करनी है तो आपको लोकल मार्केट एक्सप्लोर करना चाहिए। स्पाइस गार्डन देखने के बाद हम निकले एरविकुलम नेशनल पार्क की ओर, पर ऑन the way हमने जिप लाइन एक्टिविटी दिख गई और हम चले गए जिप लाइन करने के लिए। इसका कॉस्ट पर पर्सन 500 रुपीज़ है। टोटल 1200 मीटर का ये जिप लाइन है। तकरीबन 200 मीटर की हाइट से ये एक्टिविटी पूरी सेफ्टी के साथ आप बिना डरे कंप्लीट कर सकते हो। हम में से अर्चना ने ये एक्टिविटी परफॉर्म की। She is the bravest girl of our team. अगर आपको हाइट से डर नहीं लगता है तो आपको ये एक्टिविटी लाइफ में एक बार तो ज़रूर करनी चाहिए। इस एक्टिविटी के बाद हमने विजिट की चॉकलेट फैक्ट्री। यह ऑथेंटिक तरीके से चॉकलेट कैसे बनाते हैं उसका पूरा प्रोसीजर समझाया जाता है। इस कोको फ्रूट से चॉकलेट बनाने तक की सारी इन्फॉर्मेशन इस आउटलेट में हम जान सकते हैं। यह आप ये चॉकलेट बनाने के लिए यूज़ होने वाले इक्विपमेंट्स देख सकते हो, जिन्हें यूज़ करके कोको सीड्स से चॉकलेट बनाया जाता है। यहीं पर आप कई फ्लेवर्स के चॉकलेट परचेज भी कर सकते हो, जिनका प्राइस 1000 रुपये से लेके 5000 रुपये पर केजी है। केरल की जर्नी हमने ओनम फेस्टिवल में की थी। ये फेस्टिवल केरल में बड़े धूमधाम से सेलिब्रेट किया जाता है। ओनम फेस्टिवल का मेन अट्रैक्शन है यहाँ का ट्रेडिशनल डांस, जिसे पुलिकली कहा जाता है। इसमें ट्रेंड डांसर्स अपने शरीर पर लेपर्ड या टाइगर का पिक्चर पेंट करते हैं और अपना ट्रेडिशनल डांस यानी लोक कला परफॉर्म करते हैं। इसमें ड्रम भी बजाया जाता है और इसी ड्रम की धुन पे ये डांसर्स डांस करते हैं। और कुछ ही समय में यहाँ महाबली की एंट्री हो गई, जिससे इस प्रोग्राम का मज़ा और भी दुगना हो गया। भारत में मनाई जाने वाली कई अलग अलग संस्कृति में से ये एक नई लोककला देखने का अवसर हमें मिला। तो ये था आज के पूरे दिन का सफ़र। ये सफ़र एंजॉय करने के बाद हम चले गए हमारे होटल की ओर। हमने munnar में 2 दिन एट वुड होटल में स्टे किया था। आपको रूम की एक शॉर्ट टूर कराती हूँ। रूम में किंग साइज बेड, वाईफाई और ब्रेकफास्ट, ये सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। एट वुड में स्टे करने का बेस्ट एक्सपीरियंस रहा। इस होटल की ऑफिशियल वेबसाइट भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है।
munnar में आज हमारा दूसरा दिन है। इस दिन की शुरुआत हमने ब्रेकफास्ट से की। ब्रेकफास्ट में idli, sambar, chutney, bread and jam, butter, tea, coffee ऐसे ऑप्शंस अवेलेबल थे। ब्रेकफास्ट का टेस्ट भी डिसेंट था। ब्रेकफास्ट ख़त्म करने के बाद हमने हमारी munnar की जर्नी स्टार्ट की एरविकुलम नेशनल पार्क से। ये नेशनल पार्क केरल के इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है। एरविकुलम नेशनल पार्क जाने के लिए आपको ऑनलाइन टिकट बुक करना होगा। आप ऑफलाइन टिकट भी बुक कर सकते हो, पर अगर भीड़ ज़्यादा रही तो आपको 1-2 घंटे वेट करना पड़ेगा। यहाँ 200 रुपीज़ पर पर्सन एंट्री फीस है। टिकट निकालते समय आपको गवर्नमेंट आईडी प्रूफ दिखाना पड़ता है। हमने ऑनलाइन टिकट बुक किया था, उसका ऑफिशियल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इस पार्क में 2000 मीटर ऊंचे पहाड़ आपको देखने मिलेंगे, जो देखने में बेहद कमाल के दिखते हैं। सबसे हाईएस्ट पीक 2695 मीटर, जिसे अनामुडी कहते हैं, वो इसी पार्क में अवेलेबल है। टिकट काउंटर से नेशनल पार्क 4 किलोमीटर की दूरी पर है, तो वहाँ तक हम बस से चले गए। बस का टिकट भी एंट्री फी में ही इंक्लूडेड था। बस से जाते समय ही आपको ग्रीनरी, वाटरफॉल, पहाड़ देखने मिलेंगे और ये नज़ारे तो बेहद ही खूबसूरत है। ये नेशनल पार्क लगभग 100 किलोमीटर के एरिया में है। इस पार्क में 26 प्रजातियों के मैमल्स और 126 प्रजातियों के पक्षी पाए जाते हैं, जिनमें से नीलगिरी तहर का काउंट सबसे ज़्यादा है। नेशनल पार्क पहुंचने के बाद लगभग 2 किलोमीटर का ट्रैक करके आप पूरा पार्क एक्सप्लोर कर सकते हो। यह आपको नीलगिरी तहर, भालू, नीलगिरी लंगूर, बाघ, तेंदुआ आदि देखने मिल सकते हैं। इन्हें यहाँ रिजर्व किया गया है। यहाँ की ठंडी ताज़ी हवा, हरे भरे पहाड़, बादल, पक्षियों की आवाज़, वाटरफॉल आपके दिन को चार चांद लगा देते हैं। चाहे तो आप इलेक्ट्रिक कार से भी यहाँ घूम सकते हो, लेकिन उसका चार्ज आपको अलग से पे करना पड़ेगा। इस जगह 12 साल में एक बार आने वाला नीला कुरिंजी फूल पाया जाता है। पूरा पार्क अच्छे से घूमने के बाद हम नेचुरल ब्यूटी को एक्सपीरियंस करने के लिए एक जगह बैठ गए। फ्रेंड्स के साथ घूमना और ऐसी जगह पर बैठकर घंटों बातें करने का मज़ा ही कुछ अलग है। एरविकुलम नेशनल पार्क में आना हमारे लिए बेस्ट मोमेंट था। नेशनल पार्क के बाद हम चले गए टी फैक्ट्री विजिट करने। टी फैक्ट्री जाते समय आप ये शानदार टी प्लांटेशन देख सकते हो। जहाँ नज़र जाए वहाँ सिर्फ टी गार्डन के नज़ारे आपको देखने मिलेंगे।
टी फैक्ट्री में चाय पत्ती बनाने का पूरा प्रोसीजर समझाया जाता है, बट अनफॉर्चुनेटली जोरदार बारिश चालू हो गई और टी फैक्ट्री हर मंडे को क्लोज होती है, तो हम टी फैक्ट्री विजिट नहीं कर पाए। तो मैं आपको शॉपिंग कॉम्प्लेक्स की एक छोटी टूर दिखाती हूँ। यहाँ कई फ्लेवर्स की टी अवेलेबल है। इसी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के बाहर आप मल्टीपल फ्लेवर्स की टी टेस्ट कर सकते हो। अगर आपको टी फैक्ट्री विजिट करनी है तो उसकी एंट्री फी है पर पर्सन 100 रुपीज़ और 30 मिनट में आपको चाय पत्ती बनाने का पूरा प्रोसीजर दिखाया और समझाया जाता है। एरविकुलम नेशनल पार्क से 18 किलोमीटर के डिस्टेंस पर है मट्टुपेट्टी डैम। ये डैम केरल का one of the biggest dam माना जाता है। इसी डैम के बैक वाटर में आप बोटिंग भी कर सकते हो। हम मून वैली बोटिंग सेंटर पहुंच गए, जिसकी एंट्री फी पर पर्सन 40 रुपीज़ थी। टिकट निकालने के बाद हमने वैली में एंटर किया और यहाँ multiple activities, park, restaurants, boating points available है। यहाँ दो टाइप के बोटिंग ऑप्शंस है, जैसे कि स्पीड बोट और पैंटून बोट। हमने स्पीड बोट करने का ऑप्शन चूज़ किया। हम आधे घंटे के लिए स्पीड बोट से मट्टुपेट्टी डैम में घूमने वाले थे, जिसका 5 लोगों के लिए कॉस्ट था 910 रुपीज़। हमने हमारा लाइफ जैकेट पहन लिया और तैयार हो गए बोट राइड करने के लिए। डैम के चारों ओर आपको पहाड़, ग्रीनरी, नीलगिरी के पेड़, पानी और ऊपर नीला आसमान इस सफ़र को चार चांद लगा रहा था। इस 30 मिनट में आप पूरे डैम के बैक वाटर को अच्छे से घूम सकते हो। ड्राइवर बोट को बीच बीच में थोड़ा सा टिल्ट भी कर रहा था, तो वो हमारे लिए एक थ्रिलिंग एक्सपीरियंस था। ये डैम केरल का one of the biggest dam माना जाता है। इसकी हाइट 273 फीट और लेंथ 780 फीट है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो ये डैम कितना बड़ा होगा। 1953 में मट्टुपेट्टी डैम स्टार्ट किया गया था। अभी आप यहाँ के ब्यूटीफुल सीनिक व्यूज एंजॉय कीजिए। बोटिंग एंजॉय करने के बाद हमने विजिट किया इको पॉइंट, जो डैम से सिर्फ 7 किलोमीटर की दूरी पर था। इको पॉइंट की एंट्री फी पर पर्सन 10 रुपीज़ है। यहाँ एक्चुअल में आप इको सुन सकते हो। यहीं पर हमने munnar का फेमस पैशन फ्रूट ट्राई किया, जिसका स्वाद बेहद कमाल का था।
तकरीबन आधा घंटा यहाँ पे बिताने के बाद हम निकल गए बॉटनिकल गार्डन विजिट करने, जो हमारे munnar trip का लास्ट डेस्टिनेशन था। ये munnar का one of the famous botanical garden है और इसकी एंट्री फी है पर पर्सन 50 रुपीज़। यहाँ मल्टीपल टाइप के प्लांट्स, फ्रूट्स, फ्लावर्स, कैक्टस और एक्सटिंक्ट होने वाली स्पीसीज को हार्वेस्ट एंड प्रिजर्व किया जाता है। इस गार्डन में 2000 से भी ज़्यादा स्पीसीज को प्रिजर्व किया गया है। बॉटनिकल गार्डन द्वारा दुर्लभ या लुप्तप्राय प्रजातियों को संरक्षित करने के लिए बीज, पराग और अन्य अनुवंशिक जानकारियों का आदान प्रदान किया जाता है, जिससे ये प्रजातियां खत्म न हो। वास्तव में जंगल में विलुप्त हो चुके कई पौधों को केवल बॉटनिकल गार्डन के प्रयासों से ही जीवित रखा जाता है। अब तक का ये सफ़र हमने काफ़ी एंजॉय किया और ये हमारे लिए एक नया एडवेंचर था। I hope आपको केरल का beautiful and romantic destination Munnar, यहाँ का कल्चर एंड नेचर पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। आप ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। Traveling Tadka चैनल पे आप नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही नए एंटरटेनिंग वीडियोस के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। जल्दी ही हम केरल सीरीज़ का नेक्स्ट एपिसोड आपके लिए लेके आएंगे। So stay tuned and thank you for watching.